जैसा कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि उर्जा के पारंप्रिक स्त्रोथ किस तरह विद्युत उर्जा को उत्पन करने में मदद करते हैं, जिसमें से जादतर उर्जा का स्त्रोथ जिवाश्मी इंधन ही रहते हैं, जिस तरपर इन जिवाश्मी इंधन का उप्योग हो रहा है, बहुत ही जल्द ये स्त्रोथ खतम हो जाएंगे, फिर हमें उर्जा कहा से मिलेगी, कभी सोचा है? पारंप्रिक स्त्रोथ के अलावा एक तरह के स्त्रोथ और भी होते हैं जिने हम गैर पारंप्रिक स्त्रोथ के नाम से जानते हैं गैर पारंप्रिक स्त्रोथ वैस्त्रोथ होते हैं जिन में नए तरह से उर्जा प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है मोटे तोर पर ये चार तरह के होते हैं सौर उर्जा ये सोलर एनरजी समुंदर से उर्जा भूतापे उर्जा ये जियो थर्मल एनरजी नाभी के उर्जा ये न्यूक्लियर एनरजी हर एक स्रोत पर बारी-बारी से बात करेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि भारत देश में सूरी से आने वाली किरने बहुत ही जादा मात्रा में आती है क्या आप सोच सकते हैं कि इसी सूरी की उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदला जा सकता है सूरे की उर्जा को बदलने के लिए सिलिकॉन की सेल को उस शेतर में रखना होगा जहां सूरे की किरने पड़ती हो ये सेल उर्जा को बैटरी में स्टोर कर जरुवत पढ़ने पर इस बैटरी से विद्ध उर्जा के तौर पर उप्योग की जाती है शहरों में कई जगा लोग अपनी चट पर सोलर पैनल लगाकर उससे मिलने वाली विद्ध का उप्योग कई उपकरन चलाने के लिए करते है लागत के मामले में ये थोड़ा महंगा रहता है लेकिन आने वाले वर्षों में सौर उर्जा की खपत बढ़ सकती है दूसरी तरह की उर्जा हमें समुन्दर से मिलती है अब आप सोच रहे होंगे की समुन्दर से उर्जा किस तरह मिल सकती है पिछली वीडियो में हमने हाइड्रो पावर प्लांट के बारे में देखा था उसी तरह यहाँ भी तीन प्रकार की उर्जा समंदर से मिल सकती है ज्वारे उर्जा या टाइडल एनरजी, तरंग उर्जा या वेव एनरजी, महासागर की ताप्य उर्जा या ओशिन थर्मल एनरजी ज्वारे उर्जा में समंदर के किनारे ज्वार बढ़ते और घटते रहते हैं ज्वाल के बढ़ने और घटने से तर्बाइन को गुमा कर विद्ध उर्जा बनाई जा सकती है तरंग उर्जा में एक बड़ा पाइप समुद्र टट पर लगाया चाता है तरंग के उपर और नीचे होने के कारण पाइप में हवा का दबाब बढ़ता और घटता है जिससे तर्बाइन गुमाई जाती है आखरी केस में महसागर की तापे उर्जा में क्या होता है कि सूर्य के खिर्णों के समुद्र पर गिरने के कारण पानी के उपर की सतय गरम रहती है और नीचे की सतय थंडी तापमान के इस अंतर को तरभाइन के गुमाने में उप्योग किया जाता है एक प्लांट समुंदर में लगाया जाता है जिसमें एक एवैपुरेटर और एक कंडेंसर रहता है पाइप में लिक्विड अमोनिया भरा जाता है अमोनिया तापमान के इस अंतर पर सम्वेधन शील होता है जब वे गरम पानी के संपर्क में आता है तब वो गरम होड़ता है और अमोनिया के वेपर टरबाइन को गुमा देते हैं फिर कंडेंसर की तरफ जाकर यही अमोनिया ठंडा हो जाता है और चक्र चलती रहती है तीसरी तरह का स्त्रोथ होता है भूतापय उर्जा या जीयो थर्मल अनरजी आपने पहाड़ी इलाकों में जमीन से निकलते गरम पानी ये स्टीम के बारे में सुना ये देखा होगा ये पानी जमीन के अंदर तापमान में अंतर आने के कारण बनता है तो चलिए इस एनरजी को समझने के लिए जमीन के अंदर चलते है जमीन के कोर में गरम मैगमा रहता है जो कि जमीन की टक्टोनिक प्लेट्स के हिलने के कारण उपर की सतह पर चट्टानों को गरम कर देता है जब जमीन के अंदर का पानी इन चट्टानों के संपर्ग में आता है तब स्टीन बन जमीन की सतह की और चिलने लगता है और जमीन की सतय पर आते ही गरम पानी या स्टीन की शकल में फूट जाता है यदि इस स्टीन के उपर एक बड़ा पाइप लगा कर दबाव बढ़ाए तो थर्मल प्लांट की तरह यहां भी स्टीन का दबाव टर्बाइन को घुमाने में मदद कर सकता है और ये तर्बाइन जनरेटर के माधियम से विद्ध उर्जा को बनाने में जिसके बारे में हम पहले से ही जानते है आखरी स्टोथ है नाभी के उर्जा या न्यूक्लियर अनर्जी न्यूक्लियर अनर्जी दो प्रकार से मिलती है ना भी के विखंडन या नुक्लिय फिजन और ना भी के संगलेन या नुक्लिय फिजन इस दुरोथ को समझने के लिए Einstein के equation E is equal to mc² को समझना होका Einstein ने दो गैर बराबर मुल्यों को बराबर बताया एक energy और दूसरा mass Einstein ने कहा mass को energy में बदला जा सकता है और energy को mass में चलिए इसे करीब से समझते हैं यदि uranium का एक अस्थिर nucleus लिया जाए तो वे स्थिर होने की कोशिश करेगा uranium को स्थिर बनाने के लिए एक neutron को इसके पास bombard किया जाए तो uranium इस neutron को अपने अंदर सोक लेगा और हमें दो स्थिर nuclei मिलेंगे दो nuclei के साथ साथ इस प्रक्रिया में एक बहुत बड़ी मात्रा में उर्जा प्राप्त होगी जिसे विडियोत उर्जा में बदल सकते हैं यदि एक nuclei का वजन किया जाए तो हमें uranium की तुलना में वजन कम मिलेगा जिसका मतलब है कि कुछ मास एनरजी में बदल गया दूसरे केस में संगलयन होता है यहाँ दो छोटे nuclei साथ मिलकर एक बड़ा nucleus बनाते हैं जैसे दो hydrogen के nuclei एक helium का nucleus बना सकते हैं लेकिन जब दो hydrogen के nuclei को पास लाया जाता है तब दोनों की वीच प्रतिकर्शन होता है तो helium का बनना तभी मुम्किन है जब तापमान बहुत जादा हो 10 की पावर 6 Kelvin से पी जादा इतना तापमान धरती पर तो मुम्किन नहीं है लेकिन हम सूरे को देखे तो जानेंगे कि वहाँ इतना तापमान होना मुम्किन है दरसल सूरे पर fusion होता रहता है नाबी के उर्जा मिलने के साथ जो इसका अफशेश बचता है वो जीवों के लिए बहुत ही हानिकारक होता है इसलिए न्यूक्लियर रियाक्टर जहां न्यूक्लियर एनरजी बनाई जाती है वह सूरक्षा का खास ख्याल रखा जाता है पूरे ब्रह्मान के आगे हम बहुत छोटे हैं लेकिन हमारा दिमाग बहुत ही बड़ा विख्यान के आविशकार मानभ के इसी बड़े दिमाग की देन है उसी प्रकार इसी दिमाग का उप्योग कर लोग विख्यान के जरीए गलत काम भी कर रहे हैं हमें हमीशा याद रखना चाहिए कि इस इंसाय के पृति हमारी भी एक जिम्मेदारी है जिसे हमें पक्खूबी निमादा होगा